नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं Pradesh Tak और मैं हूं आपके साथ यश पाठक। हम इस वक्त खड़े हैं कांग्रेस कार्यालय पर, जहां पर NSUI और कांग्रेस मिलकर प्रदर्शन करने वाले हैं। तो आइए हम पूरी जानकारी लेते हैं अक्षय तोमर जी से और जानते हैं कि क्या है पूरा मामला।
देखिए, जिस प्रकार से भाजपा और उनके मंत्रियों ने छात्रों के साथ छल कपट करने का कार्य किया है, उसी को लेकर आज भोपाल राजधानी में तमाम मध्य प्रदेश NSUI के कार्यकर्ता और छात्र इकट्ठा होकर अपनी मांगों को रखने जा रहे हैं। हमारी सबसे पहली मांग ये है कि जो पेपर लीक मामला हुआ नीट का, तो हम चाहते हैं एनटीए जैसे संगठन को बैन किया जाए सबसे पहले और री नीट किया जाए, क्योंकि ये मात्र 24 लाख छात्रों का सवाल नहीं, उनसे जुड़े हुए उनके परिजन, मतलब करोड़ों लाखों युवाओं के साथ में छल कपट करने का कार्य किया है। वहीं दूसरी जो अग्निपथ योजना है, हम चाहते हैं कि इसको बैन किया जाए, क्योंकि 4 साल के लिए जो छलावा करने का काम या देश के लिए मर मिटने का सोचने वाले जो छात्र आगे बढ़ना चाहते थे, युवा बढ़ना चाहते थे, उनको कोताही करके उनको रोकने का कार्य कर रहे हैं। वहीं तीसरी ओर आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश में नर्सिंग घोटाला एक इतना बड़ा घोटाला है, पर उस पर सभी मंत्री अपनी अपनी चुप्पियाँ साधे हुए हैं। कहीं ना कहीं 5 साल हो चुके हैं और नर्सिंग के छात्र छात्राएं दर दर भटक रहे हैं कि हमारी परीक्षाएं कब होंगी, हमारे एग्ज़ाम कब होंगे। पर यहाँ पे मंत्री विश्वास सारंग जैसे लोग हैं जिनके कान में जूं नहीं रेंग रही है। वहीं हम चाहते हैं कि बहाली की जाए छात्र संघ चुनाव की, क्योंकि अगर देखा जाए कि मोहन यादव जी हों या शिवराज सिंह चौहान जी हों या कहीं कितने बड़े नेता हों, ये सब कहीं ना कहीं एक छात्र संगठन से, एक छात्र राजनीति से आगे उभर के आए हैं। पर कहीं ना कहीं एक बार जब वो ऊपर पहुंच गए तो उनने सारे दरवाजे बंद कर दिए हैं। तो ये सारी हमारी 4 मांगे हैं जिसको प्रमुखता से, प्रबलता से हम रखने की सब लोग कोशिश करने जा रहे हैं। और आज भोपाल राजधानी में साढ़े बारह एक बजे के करीब हम जो है आवास का घेराव करने जाएंगे मोहन यादव का।
तो आपके साथ कुल कितने कांग्रेस के और NSUI के छात्र छात्राएं होंगे?
देखिए, हमारे यहाँ पूरे तमाम मध्य प्रदेश से छात्र छात्राएं हमसे जुड़े हैं। हज़ारों की संख्या में आज ये यहाँ पे इकट्ठे होंगे। नर्सिंग और अग्निपथ के जो छात्र हैं वो अधिक संख्या में आपको देखेंगे। आप अगर देख सकते हैं तो मिलिट्री की टी शर्टों में लोग बाग घूम भी रहे हैं। यहाँ पे सब हमारे साथ में ही छात्र खड़े हुए हैं और हम बुलंदी से उनकी आवाज़ रखेंगे।
तो जैसा कि आपने देखा, ये थे अक्षय तोमर जी जिन्होंने हमें इस पूरे मामले की जानकारी दी। तो अब देखने वाली बात यह है कि इनके ये जो प्रदर्शन है वो किस हद तक पूरा हो सकता है। कैमरामैन ललित के साथ मैं यश पाठक, Pradesh Tak.